नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। आइए समझते हैं शुक्लवाणी का भाग चार। और भाग चार में हमने देशी भाषा काव्य प्रकरण तीन को रखा है। ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो काल विभाजन किया था उसमें जो पहला जो भाग है वीरगाथा काल, उसका जो तीसरा प्रकरण देशी भाषा काव्य के नाम से इन्होंने रखा था और इसी देशी भाषा काव्य को ही इन्होंने वीरगाथा काल कहा है। ये बात भी महत्वपूर्ण है। सबसे पहले ये लिखते हैं कि राज्यसभाओं में सुनाए जाने वाले नीति, श्रृंगार इत्यादि विषय प्राय दोहों में कहे जाते थे और वीर रस के पद छप्य में। तो यहां पर हमें ध्यान क्या रखना है कि जो राज्यसभा वगैरह में सुनाए जाने वाले नीतिपरक जो चीज़ें होती थी, श्रृंगार परक जो चीज़ें थी, वो इन्होंने दोहों में कही और वीरता की बात इन्होंने छप्य यानी कि कवित्व में कही है। महत्वपूर्ण है। दूसरी पंक्ति कहते हैं कि राजाश्रित कवि क्या करते थे, अपने राजाओं के शौर्य, पराक्रम तथा प्रताप का वर्णन अनूठी उक्तियों के साथ किया करते थे और अपनी वीरता और उल्लास भरी कविताओं से वीरों को उत्साहित किया करते थे। इसी से यह काल वीरगाथा काल कहा गया। महत्वपूर्ण नाम है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आदिकाल को वीरगाथा काल कहते हैं और इन्होंने वीरगाथा काल नाम कहां पर रखा, प्रकरण तीन देशी भाषा काव्य को कहा। नेक्स्ट है यहां पर तीसरी पंक्ति देखिए, जिस समय हमारे हिंदी साहित्य का अभ्युदय होता है वह लड़ाई भिड़ाई का समय था। प्रश्न इसी तरीके से पूछा जा सकता है, जो भी आप चाहे UGC NET की एग्जाम की तैयारियां कर रहे हैं या फिर दूसरे एग्जाम की तैयारियां कर रहे हैं, तो दूसरे एग्जाम्स के लिए आपको इतना ज़्यादा पंक्तियां याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो छोटे-छोटे इसमें प्रश्न बन रहे हैं उनको साथ-साथ में आपको देखते रहना है। तो अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर और विश्वसनीय कंटेंट देने के लिए आ, मतलब लाते रहते हैं। तो आप जो है हमारी वीडियो को न सिर्फ लाइक करें बल्कि शेयर भी कीजिए, ताकि हर एक वो विद्यार्थी जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास को बिल्कुल संक्षिप्तता के साथ पढ़ना चाह रहा है उसकी भी सहायता हो जाए। आगे ये क्या कहते हैं कि ये समय लड़ाई भिड़ाई का था, वीरता के गौरव का समय था और सब बातें इसमें क्या थी, पीछे पड़ गई थी। नेक्स्ट पंक्ति आती है देखिए कि वीर गाथाएं दो रूपों में मिलती हैं, प्रबंध काव्य के साहित्यिक रूप में और वीर गीतों के रूप में, यानी कि बैलेड्स के रूप में। तो ये भी महत्वपूर्ण है कि जितने भी वीर गाथाएं थी वो कितने प्रकार की हैं, दो प्रकार की हैं, प्रबंधात्मकता और वीर गीत। साहित्यिक रूप में जो प्राचीन ग्रंथ उपलब्ध हैं वह है पृथ्वीराज रासो। वीर गीत के रूप में हमें सबसे पुरानी पुस्तक बीसलदेव रासो मिलती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये कि साहित्यिक रूप में प्राचीन ग्रंथ किसको माना गया है, यहां पर पृथ्वीराज रासो को माना गया है और इसी के आधार पर ही पृथ्वीराज रासो को इन्होंने क्या माना था, पहला महाकाव्य माना है और प्रथम महाकवि इसने चंदबरदाई को माना था।
जबकि वीरगीत परंपरा की अगर हम बात करते हैं तो वीरगीत परंपरा की सबसे पहली पुस्तक इन्होंने बीसलदेव रासो को माना है, ये भी महत्वपूर्ण है। और इसका प्रत्यक्ष उदाहरण आला है, जिसके गाने वाले प्राय समस्त उत्तरी भारत में पाए जाते हैं। तो यहाँ से ये भी प्रश्न बन जाता है कि जो आपका आला है वो कहाँ गाए जाते हैं, जो आला गीत है एक प्रकार का, तो ये आपका उत्तरी भारत में गाए जाते हैं। और ये कब गाया जाता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट पंक्ति आती है, देखिए कि कुछ लोग इस शब्द यानी कि रासों का संबंध किससे बताते हैं, रहस्य से बताते हैं। पर बीसलदेव रासों में काव्य के अर्थ में रसायन शब्द बार बार आया है, अतः हमारी समझ में इसी रसायन शब्द से होते हुए रास हो गया। तो यहां पर यह भी प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रासो का संबंध जो है वो किससे स्थापित किया है, रसायन से माना है, और रसायन से ही ये धीरे धीरे क्या पहुंचा, रास तक पहुंचा है। इस तरीके से यहां से भी एक प्रश्न जो है शुक्ल से बन जाता है। और इसी अध्याय में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जितने भी रासो साहित्य की रचनाएं हैं उन समस्त रचनाओं को रखा है और इसी रासो साहित्य के आधार पर ही इन्होंने आदिकाल को वीरगाथा काल कहा था। तो सबसे पहले यहां पर खुमान रासो का जिक्र इन्होंने किया है, जिसके संबंध में इन्होंने अपने विचार अभिव्यक्त किए हैं। जो मुख्य बातें हैं इनमें उनको देख लेते हैं। यहां पर लिखा है देखिए कि इनका समय संवत 810 से लेकर के 1000 के बीच माना जाता है और रचनाकार थे दलपति विजय, जो खुमान रासो रहे हैं इनका जो समय। चित्तौड़ रावल खुमान के तीन राजा हुए हैं, कर्नल टॉड ने इन्हें एक ही माना है। यहां पर कालभोज यानी कि बप्पा के कुछ पीछे खुमान गद्दी पर बैठा, जिसका नाम मेवाड़ के इतिहास में प्रसिद्ध है। तो यहां पर हमें ध्यान कर क्या रखना है कि जो आपका मेवाड़ के इतिहास में प्रसिद्ध रहे आपके कालभोज। और जिसके समय में बगदाद के खलीफा अलमामू, उन्होंने क्या किया, चित्तौड़ पर चढ़ाई की। खुमान की सहायता के लिए बहुत से राजा आए और चित्तौड़ की रक्षा हो गई। तो यहां से हमें याद कर रख लेना है कि चित्तौड़ का शासक रहा गया आपका खुमान। खुमान ने 24 युद्ध किए और विक्रमी संवत आठ सौ उनहत्तर से लेकर के आठ सौ तिरानवे तक राज्य किया। बाकी चीजें इसमें नहीं है, जो मुख्य बात आपको याद रख लेना है कि किस चीज का वर्णन इसमें मिलेगा, तो बगदाद के खलीफा अलमामू के द्वारा चित्तौड़ पर चढ़ाई जा, किए जाने का वर्णन और जो आपके खुमान की सहायता के लिए बहुत से राजाएं राजाओं का जो आगे आना इस खुमान रासों में बताया गया है। इतनी ही चीजें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर बीसलदेव रासो के संबंध में शुक्ल के जो महत्वपूर्ण विचार हैं उनको देख लीजिए। बीसलदेव रासो बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है जो नरपति नाहला का ग्रंथ है।
नरपति नालह कवि विग्रहराज चतुर्थ, उपनाम था इनका बीसलदेव, इनका ये समकालीन रहा है। तो यहां पर ध्यान रख लेना है विग्रहराज चतुर्थ और बीसलदेव का समकालीन। कदाचित यह राजकवि था। इसने बीसलदेव रासो एक छोटा सा सौ पृष्ठों का ग्रंथ लिखा। यहां से प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है कि बीसलदेव रासो में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कितने पृष्ठों की संख्या, मतलब पृष्ठों की संख्या कितनी मानी है, तो आपको याद रख लेना है कि ये सौ थी। और बीसलदेव रासो का संबंध किससे रहा? वीर गीत से रहा शुक्ल के अनुसार, और इन्होंने इसे प्रथम वीर गीत माना है। रचनाकाल की अगर हम बात करें तो बारह सौ बारह विक्रमी संवत रखा, और इसके कितने खंड हैं ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। तो बीसलदेव रासो में चार खंड इन्होंने बताए हैं। पहले खंड में क्या है, मालवा के राजा जो भोज रहे परमार, उनकी पुत्री राजमती से सांभर के बीसलदेव का विवाह हो जाता है। दूसरे में है बीसलदेव का राजमती से रूठकर उड़ीसा की ओर प्रस्थान प्रस्थान करना और वहां पर एक वर्ष रहना। प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बीसलदेव जो राजमती से रूठ कर कहाँ चले जाते हैं, तो उड़ीसा चले जाते हैं और वहां कितने वर्ष वो रहते हैं, एक वर्ष रहते हैं। तीसरे खंड में राजमती का फिर विरह वर्णन है और बीसलदेव जो है उड़ीसा से वापस लौट जाता है। और चौथा और आखिरी इसका जो खंड है उसमें भोज क्या करते हैं, भोज का अपनी पुत्री को घर लिवा ले जाना तथा बीसलदेव का वहां जाकर राजमती को फिर चित्तौड़ ले आना इस चौथे खंड में बताया गया है। तो बीसलदेव रासो के चार खंडों में जो चीजें थी वो यहां पर रखी गई हैं स्पष्टता के साथ, आप इसको याद रख सकते हैं। इस छोटी सी पुस्तक को बीसलदेव ऐसे वीर का रासो कहना खटकता है। बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है देखना ये कि किसने कही, शुक्ल ने कही कि इस छोटी सी पुस्तक को बीसलदेव जो रही है ऐसे वीर का रासो कहना खटकता है। जब हम देखते हैं कि यह कोई काव्य ग्रंथ नहीं है, केवल गाने के लिए इसे रचा गया था। शुक्ल से कई बार जो UGC NET की तैयारियां कर रहे हैं देखना, वहां से ऐसे प्रश्न ही पूछे जाते हैं कि एक रचना के संबंध में शुक्ल ने कुछ चीजें कही होती हैं, कुछ नहीं कही होती हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहां पर यह क्या कह रहा है कि यह कोई काव्य ग्रंथ नहीं है बल्कि गाने के लिए ही इसे रचा गया था, तो बहुत कुछ समाधान हो जाता है। यह पुस्तक ना तो वस्तु के विचार से और न भाषा के विचार से अपने असली और मूल रूप में कही जा सकती है, यह भी शुक्ल ने इसके संदर्भ में कहा है। फिर आता है इस युग का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ जो आपका पृथ्वीराज रासो रहा और चंदबरदाई इसके रचनाकार। उनके संबंध में शुक्ल जी ने कुछ चीजें कही हैं, इनको आप देख लीजिए। ये हिंदी के प्रथम महाकवि माने जाते हैं और इनका पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, इसको याद रखना है।
साथ ही साथ यहां पर क्या लिखा है, पृथ्वीराज रासो ढाई हजार पृष्ठों का एक बहुत बड़ा ग्रंथ है जिसमें उनहत्तर समय, सर्ग या अध्याय हैं। प्राचीन समय में प्रचलित यह सभी छंदों का व्यवहार इसमें हुआ है। मुख्य छंद इसमें कवित, छप्य, दोहा, तोमर, त्रोटक, गाहा और आर्य हैं। ये प्रश्न UGC NET में भी पूछा गया है और हिमाचल प्रदेश में जो लोक सेवा आयोग की परीक्षा हुई थी उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया था कि कवित या आपका जो पृथ्वीराज रासो है उसमें कौन-कौन से छंद जो थे या नहीं थे। तो यहां पर आपको ध्यान रख लेना है कवित यानी कि छप्य, दूहा यानी कि दोहा, तोमर, त्रोटक, गाहा और आर्य, इनको आपने याद रख लेना है। माना कि रासो इतिहास नहीं है, काव्य ग्रंथ है, पर काव्य ग्रंथों में सत्य घटनाओं में बिना किसी प्रयोजन के कोई उलटफेर नहीं किया जाता। यह पूरा ग्रंथ वास्तव में जाली है। तो यहां पर हालांकि इसमें बीच में इन्होंने और भी पंक्ति कही है, देखना उनको भी आप देखिएगा एक बार, लेकिन यहां पर यह चीज थोड़ी सी विवादित हो जाती है कि एक तरफ आचार्य रामचंद्र शुक्ल रासो साहित्य के चलते ही आदिकाल को वीरगाथा काल नाम देते थे, लेकिन दूसरी तरफ इन्होंने पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक घोषित करते हुए क्या कहा कि यह पूरा ग्रंथ जो है वास्तव में जाली ग्रंथ है। और इसी बात को यहां पर आपने ध्यान रखना है कि किसने कही थी। और यहीं से याद आप ये भी रखेंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है पृथ्वीराज रासो को क्या कहते हैं, अपना अप्रमाणिक रचना मानते हैं। और सबसे पहले किस ग्रंथ के आधार पर या किसने पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक घोषित किया था, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। भाषा की कसौटी पर यदि हम इस ग्रंथ को कसते हैं तो और भी निराश होना पड़ता है, क्योंकि यह बिल्कुल बेठिकाने हैं। तो यहां पर आपको याद रख लेना है कि पृथ्वीराज रासो की भाषा को बिल्कुल बेठिकाने की भाषा किसने कहा है, तो यह भी आपको याद रख लेना है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। उसमें व्याकरण इत्यादि की कोई व्यवस्था नहीं है। अगला कथन आता है, देखिए, इस ग्रंथ के अनुसार पृथ्वीराज क्या है, अजमेर के चौहान राजा सोमेश्वर के पुत्र और अर्णोराज के पौत्र थे। सोमेश्वर का विवाह अनंगपाल की कन्या कमला से हुआ, जिनके पुत्र पृथ्वीराज हुए। तो अगर इसके बारे में सामान्य परिचय आपसे पूछा जाए तो यहां से इस पंक्ति के जरिए आप इसको याद रख सकते हैं। पृथ्वीराज ने संयोगिता से गंधर्व विवाह किया था। यह भी महत्वपूर्ण है कि इनका विवाह किससे हुआ था, संयोगिता से हुआ था, कभी कभार पूछा जा सकता है, तो इस चीज को आपने यहाँ ध्यान रख लेना है। इसके अलावा अगर और डिटेल में आपको देखना है तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के इतिहास को आप और ज़्यादा अच्छे से आराम से उसको देख सकते हैं। हालांकि आपके काम की जो चीज़ें हैं वो लगभग लगभग यहाँ पर रख दी गई हैं। अगर हमें लगता है कि इसमें कुछ चीज़ें छूट गई हैं तो उसकी पीडीएफ हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो उसमें आपको जो भी त्रुटियां, जो भी खामियां या कुछ चीज़ें इसमें हमसे छूट गई हैं उन पर हम कार्य कर रहे हैं, तो वो आपको पीडीएफ में मिल जाएगा इसका सही तरीके से।
नेक्स्ट जो आता है भट्ट केदार और मधुकर कवि के संबंध में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के जो विचार हैं, इसमें इन्होंने कुछ ज़्यादा नहीं कहा है। देखिए, भट्ट केदार ने जयचंद प्रकाश नाम का एक महाकाव्य लिखा था जिसमें महाराज जयचंद के प्रताप और पराक्रम का विस्तृत वर्णन है। तो जयचंद प्रकाश नाम से ही हमें याद रख लेना है कि इसमें क्या था, जो राजा जयचंद रहे उनके शौर्य और पराक्रम का चित्रण इन्होंने किया है। और साथ ही साथ इसी जो जयचंद रहा इसके ऊपर एक अन्य ग्रंथ लिखा गया है जय मयंक जस चंद्रिका, जिसके रचनाकार रहे मधुकर कवि। पर दुर्भाग्य से ये दोनों ग्रंथ आज उपलब्ध नहीं है, ऐसा शुक्ल अपने इतिहास में लिखते हैं। नेक्स्ट है देखिए, जागनिक के संबंध में शुक्ल जी के जो विचार रहे हैं उनको देख लेते हैं। ऐसा प्रसिद्ध है कि कालिंजर के राजा परमार के यहाँ जगनिक नाम के एक भाट थे, जिन्होंने महोबे के दो प्रसिद्ध वीरों आल्हा और उदल यानी कि उदय सिंह, इनके वीर चरित का विस्तृत वर्णन एवं एक वीरगाथा वीरगाथात्मक काव्य के रूप में लिखा था। तो ये भी वीरगाथात्मक काव्य रहा आपका परमाल रासो, इसको आपने याद रख लेना है। अभी जगनिक की ये बात कर रहा है। जगनिक के काव्य का आज कहीं पता नहीं है, पर उसके आधार पर प्रचलित गीत हिंदी भाषा प्रांतों के गांव-गांव में सुनाई पड़ते हैं। ये गीत आल्हा के नाम से प्रसिद्ध हैं, जो बरसात में गाए जाते हैं। तो ऊपर भी हमने ये चीज़ देख ली थी देखना कि आल्हा के संदर्भ में ये क्या कह रहे थे, लेकिन यहाँ पर अब ये क्या कह रहे हैं कि आल्हा जो है वो बरसात में गाए जाते हैं, इसको याद रखना पड़ेगा। और आल्हा गीत के चलते ही इसका नाम आल्हा खंड रहा है या फिर परमाल रासो के नाम से भी इसे जाना जाता है। और कई बार प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है कि आला उदल दो वीर सरदारों की वीरता का वर्णन जो है वो किस ग्रंथ में मिलता है, तो आपको यहाँ पर याद रख लेना है कि ये बीसलदेव रासो यानी कि सॉरी जो आपका परमाल रासो है यानी कि आलाखंड में ही आपको मिलता है। गीतों का एक संग्रह आलाखंड के नाम से छपा है। फर्रुखाबाद के तत्कालीन कलेक्टर मिस्टर चार्ल्स इलियट ने पहले पहल इन गीतों का संग्रह करके छपवाया था। बहुत ही महत्वपूर्ण ये लाइन है देखना कि जो आलाखंड रहा इसके गीतों को सबसे पहले किसने संग्रह करके छपवाया, तो यहां पर हो जाएगा चार्ल्स इलियट। श्रीधर के संदर्भ में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कुछ चीजें कही हैं। यहां पर लिखा है, इन्होंने संवत चौदह सौ चौवन में रणमल छंद नामक एक काव्य की रचना की, जिसमें ईडर के राजा रणमल की उस विजय का वर्णन है जो उसने पाटन के सूबेदार जफर खां पर प्राप्त की थी। तो यहां से आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जा सकता है देखना कि जो आपके रणमल छंद रहा है इसके रचनाकार कौन रहे, तो यहां पर आपको सिंपली याद रख लेना है ये थे श्रीधर, जिसमें किस चीज का वर्णन है, जिसमें ईडर के राजा रणमल की वीरता का वर्णन है जो उसने पाटन के सूबेदार जफर खां पर प्राप्त की थी। तो इस प्रकरण में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इतनी ही चीजें रखी हैं। तो ये था आपका प्रकरण तीन, देशी भाषा काव्य। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, जल्द मुलाकात होगी अगले भाग में। तो अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम बेहतर कंटेंट लाते रहते हैं। तो जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।